नमस्कार लोकमत सक्खी मदे तुम्चे सग्लेंच मना पासन स्वागत आज आपन पाहना रहोद गुल खानाचे फाइदे कोंटेत तर आच्चे वीडियो मदे आपन पाहुयाद गुल खानाचे पाच फाइदे एक मनजे एनेमिया होणया पासुन प्रतिबंदित करते गुल हा आईरंचा सर्वत कुरुष्ट स्त्रोते जर तुमचे शरिरात रखताची कमतरता सेल तर तुमी नियमित पने गुल खा हे हिमोगलोबीन खुप वेगान वाडवत आणी अशक्त पनासार ख्या समस्या टालेता दोन वजन कमी करना साथी गुल हा अत्यनत उप्यूकते कारण साखरेचा तुलने गुला मदे कैलरिस सप्रमाण खुपस कमिये त्या मुले वजन कमी करना साथी हा उत्तम परियाए या वेतिरिक्त शरीराद वाटर रिटेक्षन मुले होनारा सूच्ची समस्या दूर करता तर दरोज गुलाचा सेवन केलान आपलो वजन नियंद्रानात रहता तीन आपली पाचक प्राणाली सुधारते जेवल्यान अंतर थोड़ा गुल खल्लास अन्द सहस पस्ते गुल विटामीन आणी मिनरिल इलेक्ट्रोलाइट संदुलन राखनेयास आणी मेटाबोलिजम सुधारनास मदद करते फाइबर, प्रतिने और इतर आवशक पोशक्तत्वान सम्रुद दसलेन गुल खल्लेन पाचक प्राणाली सुधारते और उल्टया, गैस, अपचन या सरक्या समस्या उद्भवत नहीं चार, शरीराला डिटोक्स करते, गुल खल्लेन शरीरातिल विशारी घटक बाहर पड़तात, रक्त शुद्ध करता और शरीरातिल विशारी घटक काडून टाकतात, गुलाचा नियमित सेवनान सर्दी, पड़से और शारीरिक अशक्तपनासार के समस्या दूर होतात पाच, हाडे मजबुत करतात, गुला मदे कैल्शिय मानिक फॉस्फरस मुबलक परमानात आधलतात, दोनी पोशक घटक हाडान सठी चांगले मानले जातात जर, गुला बरबर दरोज आलाचा सेवन केलातर सांदे दुखिला, खूब आराम मिलतो धन्यवाद, जर तुमी लोक मत सकी, यूटूब चानल सब्सक्राइब नसरे केलातर सब्सक्राइब करा, वीडियो आवडलास लाइक करा और शेयर करायला विसरुनका